Hello, welcome back to my channel. आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और ठीक ही रहें। और यहाँ पे जो सभी को गुड मॉर्निंग, सुबह सुबह का टाइम है ये। तो गाड़ी वगैरह साफ़ होगी तो गाड़ी लगा रहे हैं सामने साफ़ करने के लिए। और मैं हूँ जो सुबह का काम करूँगी थोड़ा बहुत। और आज बच्चे भी घर पे ही हैं, छुट्टी थी मतलब इनकी। तो यहाँ पे जो मैं सुबह सुबह आज बच्चों का मन था कि मैं भेलपुरी बनाऊँ, तो भेलपुरी बना रही हूँ मैं। थोड़ा टाइम हो गया था, मतलब हम सुबह चाय वगैरह पी लिए थे, लेकिन उसके बाद में भी एक मिनट फ़ोन आ रहा है। यहाँ पे मैं भेलपुरी बना रही हूँ। तो इमली की चटनी है, प्याज है, टमाटर है, हरी मिर्च कटी हुई और बारीक बारीक धनिया काट के डाल दी मैं। और यहाँ पे नींबू डाल दूँगी। तो अगर सारे इसमें आइटम होते हैं, सारे चीज़ें होती है ना, तो बहुत टेस्टी बनती है ये। और जो इमली की चटनी है ना, वो बहुत अच्छी लगती है इसमें, khatti meethi घर की बनी हुई, तो मेरे पास रखी हुई थी तो वो मैं डाल रही हूँ। और अच्छे से मिक्स करूँगी और उसके बाद में इसमें मैं नमक डालूँगी थोड़ा सी, और थोड़ी सी ये जो लाल मिर्च डाल दूँगी। और थोड़ी तीखी बना रही हूँ मैं, स्पाइसी सी, तो बच्चों को भी बहुत अच्छी लगती है। और ये सारे सब कुछ डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और ये देखिए अच्छे से मिक्स होने के बाद बिल्कुल बन के तैयार है बढ़िया से, और बहुत टेस्टी लगती है ये और अच्छी भी लगती है। और यहाँ पे जो मैं आलू वाली नमकीन डाल रही हूँ और सिके हुए इसमें मूंगफली के दाने हैं, तो ये बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो आज मन था तो बना लिया।
तो पता चला कि चाय बना लिए हम और सिलेंडर ख़त्म हो गया हमारा। तो आज मैं बनाने की सोच रही हूँ ढोकला। तो अब मैं लाइट के चूल्हे पे बनाऊंगी, ये देख सकते हो आप। और ये दही है और ये बेसन है। तो आज ढोकला खाने की भी इच्छा हो रही है।
तो यहाँ पे पहले मैं साफ़ सफाई करने में लग गई थोड़ा सी काम करने के बाद, और फिर झाड़ू वगैरह हो कर लगा लूँगी। और यहाँ पे जो उधर मैं हॉल की साफ़ सफाई करके फिर यहाँ पे करूँगी थोड़ी बहुत।
और यहाँ पे कोई नहीं सोता है, मैं सोती हूँ, लेकिन फिर भी डस्ट वगैरह हो ही जाती है कभी कभी दिन में मतलब रेस्ट कर लेते हैं इधर। बच्चे ज़्यादा नहीं बैठते हैं, वो हॉल में ही बैठते हैं। और अभी ये जो मैं झाड़ू लगा लूँगी इधर। और उसके बाद में फिर से मेरी चाय पीने की इच्छा हो रही है तो मैं चाय पी ली बना के। और थोड़ा बारिश भी हो रही है, लेकिन गर्मी ऐसे उमस जैसा हो रहा है। और यहाँ पे जो मैं बच्चों से पूछ रही थी कि सुबह ही बना देती हूँ भिंडी की सब्ज़ी, लेकिन मना कर रहे हैं शाम को बनाना है। लेकिन मैं इसको काट पीट के रख रही हूँ अभी। शाम को बना लूँगी मैं। और अभी है जो देख सकते हो बारिश आ रही है हमारी बहुत तेज़। और दो दिन से कंटिन्यू बारिश है। और ये मतलब मौसम, बिन मौसम वाली बारिश है तो हो ही रही है। तो यहाँ पे देखिए कितनी आराम से मतलब इतनी झमाझम सी बारिश हो रही है। ज़्यादा तेज़ भी नहीं थी, लेकिन कंटिन्यू हो रही थी, रुक नहीं रही थी। यहाँ पे जो मैं ढोकला बनाने के लिए दही में बेसन डाल रही हूँ और सॉरी, बेसन में दही डाल रही हूँ। थोड़ा कम लगा मेरे को तो मैं और दही डाल रही हूँ। और जब ताज़ा फ्रेश दही होता है ना तो ढोकला बहुत टेस्टी बनता है। खट्टा या छाछ होती है तो इतना टेस्टी नहीं लगता है, लेकिन दही में बहुत अच्छा लगता है, नुकसान भी नहीं करता है बेसन में। तो यहाँ पे देख सकते हो चूल्हे पे, इस पे चढ़ा रही हूँ लाइट के चूल्हे पे। अभी काम करेगा कि नहीं करेगा तो देख सकते हो यहाँ पे ये अभी ऑन हो रहा है बिल्कुल बढ़िया अच्छे से। और ये देख सकते हो मैं कम कर दी इसको थोड़ा सी। तो ये बाद में हमारे को लग नहीं रहा था कि चल जाएगा, क्योंकि इसके चूल्हे के बर्तन अलग होते हैं, गैस पे जो चढ़ते हैं ना वो बर्तन नहीं चढ़ते हैं इस पर। और यहाँ पे जो मैं इनो डाल दूँगी एक, और अच्छे से मिक्स करने के बाद देख ही सकते हो चूल्हा ये बोल चुका है कि मैं नहीं चलूँगा, ये बर्तनों पे नहीं चल रहा है। तो मैं इसको ट्राई कर रही थी कि चल तो गया था, अब क्यों नहीं चल रहा है। और इस तरीके के बर्तन रखे जाते हैं तो देख सकते हो आराम से चाय बन रही है। और इसमें ऐसा मोड़ होता है कि चाय बिल्कुल बाहर नहीं निकलती है, ये उफनेगी फिर अपने आप रुक जाएगी। मतलब इसको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप बनती रहेगी। तो मैं इस पर नहीं बना रही और अभी सिलेंडर आ चुका है हमारा तो ये देखिए बैटर अच्छे से बन चुका है, एकदम बढ़िया। तो मैं इसमें डाल दूँगी जार में और इसको अब इसमें स्टीम करूँगी। तो यहाँ पे मैं सांचे में रख रही हूँ और अब इसको पंद्रह से बीस मिनट लग जाएँगे और सिलेंडर भी हम लगा दिए इधर तो ये बन रहा है और देख सकते हो मैं चेक कर रही हूँ। तो अभी थोड़ा सी वो टाइम लगेगा जब तक मैं हरी मिर्च कट कर रही हूँ बीच से। और मैं पहले भी बताई थी कि हरी मिर्च को फ्राई करते हैं ना तो वो चटकती है बहुत ज़्यादा तो मैं उसको बीच में से कट कर देती हूँ ताकि वो इतनी ज़्यादा वो नहीं हो, तेल ऐसे छींटे नहीं मारे और इसको तेल में फ्राई करूँगी हरी मिर्च को। और उधर मैं चेक कर रही हूँ ढोकले को कि ये बन गया क्या, थोड़ा सी और पकाऊँगी। और इधर है जो मिर्ची फ्राई कर रही हूँ तेल में और ये मैं निकाल ली। और जो तेल बचता है इसमें उसके अंदर मैं राई डालूँगी और जो ढोकले के लिए मीठा पानी बनाते हैं वो बनाऊँगी। एक गिलास पानी का डाल दूँगी और उसके बाद में मैं इसको चेक करके फिर से देख लूँगी। और इसमें चीनी डालूँगी मैं पानी में उबाल आने के बाद। तो यहाँ से दो से तीन चम्मच चीनी की डाल दूँगी, तो हल्का सी नमक डालूँगी। और ये जो पानी है ना इसको अच्छे से खोलाएँगे, अच्छे से उबालेंगे ताकि ये मतलब अच्छे से कच्चा ना रहे, पक जाए ढंग से। और इधर ढोकला बन के तैयार है तो मैं इसके अंदर ही कट लगा रही थी। और मैं हमेशा एक ही सांचे में बनाती हूँ, मतलब इतना ही बनाती हूँ ज़्यादा। तीन, इसके तीन कंटेनर रहते हैं लेकिन उनमें नहीं बनाती, मैं एक ही बनाती हूँ, उसी बहुत रहता है, ज़्यादा नहीं बनाती हूँ। और अच्छे से कट लगाऊँगी अब। उधर पानी भी अच्छे से बॉईल हो चुका है और थोड़ा सी ठंडा हो जाएगा वो, वैसे गर्म भी डाल सकते हैं। और देख सकते हो कितना स्पॉन्जी बना है, एकदम बढ़िया सी बना है, अंदर तक सिका है, एकदम हल्का है ये, बहुत ही ऐसे बिल्कुल मुलायम सी है। और उसके बाद में जो मैं इसमें मीठा पानी जो वो मिलाऊँगी। और मैं करी लीव्स डालती हूँ, लेकिन आज बच्चों ने मना कर दिया कि कड़ी पत्ते मत डालना मम्मी, तो मैं नहीं डाली। और इसके बाद में अच्छे से मैं पानी ये ऊपर डाल दूँगी। और ये पानी बिल्कुल भी पता नहीं कहाँ चल जाता है, इतना सोख लेता है बेसन के अंदर। तो उसके बाद में हरी मिर्च से गार्निश करूँगी मैं और ये ढोकला बन के तैयार है और बहुत अच्छा लगता है।
ढोकला हम खा लिए, बहुत टेस्टी था। और जब गरम गरम खाते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। ठंडा तो फिर लगता ही है, लेकिन मेरे को गरम बहुत पसंद है। और हरी मिर्च जो उस तेल में तली हुई होती है ना तो बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छा। यहाँ पे देखिए माता जी की आरती हो गई है, आपको दर्शन करा देते हैं एक बार।
इसमें क्या है? हाँ? ये अभी जिसमें नहीं है ना, जिसको तो फाड़ के फेंक दे, ये ये रख ले। हाँ। अब मैं बनाऊँगी खाना। और अभी ना नवरात्रों की इतनी थकान हो रही है कि ब्लॉग बनाने का मन ही नहीं करता है। और मैं आरती करने चले गई थी और इधर चाय है ना जो ठंडी हो गई पूरी तरह। देख सकते हो आप। इसको मैं फिर से गर्म करूँगी। और हमारे यहाँ ना गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो रही है। खट्टी नहीं है, ठंडी बहुत ज़्यादा है लेकिन।
वो मेरी मेरे
<laughs> यहाँ पे देखिए काना रात को ना जो सिकंदी बना के लाया है और मेरे को भी ज़बरदस्ती पिला रहा है है ना? लेकिन मेरे को इतनी ठंडी नहीं पीनी है भाई, वो बर्फ़ डाल के लाया ऊपर से।
आपकी मिली है।
है जब भी तो ठंडी है ये, बहुत ठंडी है सिकंदी।
ठंडा पानी देना।
हाँ? नहीं। क्या करना? तो रात को पी रहे हैं हम दस बजे नींबू पानी। वैसे बहुत टेस्टी लेकिन जुकाम होने का डर लगता है मुझे।
और यहाँ पे जो शाम हो चुकी है और एकदम ठंडी हवा चल रही है तो हम छत पे आ गए। क्योंकि आज हम टंकियाँ साफ़ कर रहे हैं पानी की, क्योंकि टंकियाँ आज बिल्कुल खाली हो गई थी। तो मैंने कहा चलो खाली तो वैसे भी है और फिर इसको खाली कर लेते हैं, साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि फिर खाली करनी पड़ती है ना टंकियाँ तो बहुत ज़्यादा पानी वेस्टेज होता है। तो आज बिल्कुल खाली हो गई थी वैसे ही। तो जो भी है गंदा पानी उसको साफ़ करके निकाल रहे हैं और पाइप से निकाल देते हैं वैसे, लेकिन जब नालों में ना मिट्टी वगैरह जाती है तो फिर वो नीचे नालों के अंदर बैठ जाती है। तो मैं इस तरीके से बाल्टी से साइड में निकाल दूँगी, फेंक दूँगी पानी को, गंदे को। मिट्टी वाला पानी है जो, थोड़ी बहुत मिट्टी जमी जाती है टंकियों के अंदर और फ्लोराइड भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे टंकी का जो है वो पाइप वगैरह खोल के उसको टेढ़ी करके अच्छे से वॉश कर दिए। और यहाँ पे जो शाम हो गई थी मेरे को बिल्कुल अंधेरा ही हो गया था और मैं भिंडी की सब्ज़ी बनाई थी, कट करके रखी हुई थी दिन की। तो नींबू निचोड़ के लास्ट में टमाटर बच्चे नहीं खाते हैं, भिंडी की सब्ज़ी में कम खाते हैं तो मैं नींबू डाल देती हूँ और साथ में नींबू के छिलके को भी डाल देती हूँ अंदर ही। मुझे अच्छा लगता है इसलिए। और नींबू को छिलके की अलग ही खुशबू आती है और यहाँ पे दूध गर्म हो रहा है। और यहाँ पे छोटा वाला बेटे को बोल रही हूँ कि अब सो जाओ, तुम खाना वाना खा लिए। और आप सभी से अब फिर मिलते हैं बाद में। सभी को जय माता दी एंड बाय बाय।